आपका आज की इस वीडियो में आज की इस वीडियो में मैं एरलाइन से जुड़ी बड़ी खबरे जानने जा रहे हैं वीडियो को पूरा देखिए उसके पहले अगर आप चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बाल आइकन दबार हो ताकि आने वाली कोई भी अपडेट आप हमारे चैनल से मिस ना कर सको दोस्तों पहली खबर स्रीरंका से निकल करा रही है बता दे कि एक अगस्त दुसरे श्रीलंका ने अपने सभी टूरिस्ट को बापस से बुलाने का फैसला कर लिया यानि सभी जो टूरिस्ट यात्री है वो यात्रा कर सकेंगी एक अगस्त सिर्लंका की दूसरी खबर की दरफ आगे बढ़ते हैं जो कि निकल कर आ रही है आपको बता दें सिंगापूर एरलाइन जो कि अपने सर्विसेस बहतर सर्विसेस के लिए जानी जाती है वह फिर से एक बार उडान भरने को तैयार है आपको बता दें कि उन्होंने जो अपना नया निया में वो पब्लिश कर दिया है जो कि पैसेंजर्स के लिए काफी ज्यादा बहतर है और काफी ज्यादा उनके एक्स्पिरियोंस को अच्छा बनाएगा और सुरक्षा की द्रिश्ट्री से भी ये काम करेगा अगली ख़बर की दरफ आगे बढ़ते हैं जो कि एरलाइ की चिंटा काफी ज्यादा बड़ी हुई थी पर यहां पर आये टिया के सुझाओ को मानती हो जब एरलाइन अपने किराये पर कमी लाएंगी तो वैसे वैसे करके एविशन इंडुस्ट्री जो है पहले जैसे पैटरी पर आने लगी अगली कवर की बात करते हैं जो कि इसने कुछ मात्रा में जो अपनी सेलरी अपने स्टाफ की वह काटेंगे अगली कवर निकल कर आ रही है दोस्तों बता देगे इस्राइल के लिए भी जो तीन एरलाइन से उन लोगों ने अपनी जो सेवाय हैं वह देना फिर से शुरू कर दिया जिनमें की सामिल है एयर कैन के लिए विदा लेना चाहूंगा तिल दिन जैहीन बने मातरम